Hello friends, good morning सभी को। और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने dainikstudypoint यूट्यूब चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए hssc का जो Cet Exam है इससे जुड़ी हुई जानकारी रहेगी। Cet Exam में कितना कंपटीशन रहेगा और जिलेवार कितना डाटा आया है, तो चलिए देखते हैं। तो देखिए हरियाणा सरकार के ग्रुप सी और डी पदों के लिए 11,34,770 उम्मीदवारों की भरी गई फीस। 82.4% उम्मीदवार भर पाए फीस। आखिरी दिनों में पोर्टल बीच बीच में थम रहा था। तो देखिए Cet का जो एग्जाम है इसमें 11,34,770 ऐसे कैंडिडेट हैं जो ये एग्जाम देने वाले हैं। और देखते हैं आगे क्या है। हरियाणा सरकार के ग्रुप सी और डी पदों पर कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट देने के लिए 11,34,770 उम्मीदवारों ने फीस भरी है। आखिरी दिनों में वन टाइम रजिस्ट्रेशन पोर्टल बीच बीच में थम रहा था। उम्मीदवारों को फीस जमा कराने में दिक्कत आ रही थी। तो देखिए 82.4% तो अपनी फीस जमा कर पाए हैं और कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं 3.4% जो अपनी फीस जमा नहीं कर पाए हैं। और देखते हैं इसमें आगे क्या है। तो देखिए यह जो डाटा है यह अब एनटीए के पास भेजा जाएगा और एनटीए के पास भेजने के बाद आयोग के अध्यक्ष श्री भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि Cet का आयोजन आगामी सितंबर में होगा। तो देखिए Cet का जो एग्ज़ाम है ये सितंबर माह में होने वाला है। और देखिए यहाँ पर दिखाया गया है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट से कितने कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन करवाया हुआ है। तो देखिए ये आप देख सकते हैं। और देखिए आगे है Cet के लिए हिसार जिले से सबसे अधिक उम्मीदवारों ने पंजीकरण कराया है। सबसे कम पंचकुला से है जो कि 9,368 ने पंजीकरण कराया है। दूसरे नंबर पर अधिक में जींद जिले के हैं। तीसरे नंबर पर भिवानी है। और देखिए दूसरे नंबर पर कम में देखा जाए तो नूंह डिस्ट्रिक्ट से है जो कि 15,714 ने पंजीकरण कराया है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर भी पूरी डिटेल दी गई है, तो ये आप अपना नहीं सॉरी ये आप देख सकते हैं। तो देखिए ये थी एक इन्फॉर्मेशन। यदि आप Cet के एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिएगा, क्योंकि ये एग्ज़ाम अब सितंबर में होने वाला है। तो देखिए ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन का बटन भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप सभी तक आता रहे। Thank you.